और मेरे स्वाद के दीवानों कैसे हो? फ्रेंड, रक्षाबंधन आने वाला है। रक्षाबंधन पर घेवर ना खाया तो क्या खाया? चलिए स्टार्ट करते हैं घेवर बनाना, जो बहुत ही टेस्टी लगता है घेवर। और घेवर बनाने के लिए हमने यहाँ एक बड़ा बर्तन ले लिया है और इसमें हम तीन चम्मच देसी घी डालेंगे। ये देखिए, ना ज़्यादा पिघला हुआ है घी, ना ये ज़्यादा जमा हुआ घी लिया है हमने। ये तीन चम्मच हमने देसी घी ले लिया है। और इसमें डालेंगे ये आइस क्यूब। ये तीन हमने आइस क्यूब डाल दिए हैं इसमें। और इसे एक स्मूथ सा घी को जैसे मक्खन जैसे होता है वैसे कर लेंगे, फ्लफ़ी एकदम रब करते करते बर्फ़ को इसमें। ये देखिए, इसका कलर आप देख रहे हैं, कलर भी इसका चेंज हो चुका है, येलो से वाइट हो चुका है, जिस तरीके का हमें चाहिए। और इसकी जो आइस क्यूब है वो हम अब निकाल देंगे, क्योंकि जैसे जितनी हमें आइस चाहिए थी हमने उतनी आइस ले ली है। ये देखिए, इसे हमने हाथ की उंगलियों से इसे रब कर लिया है और आइस क्यूब को साइड कर देते हैं और इसे थोड़ा सा और रब कर लेते हैं उंगलियों से। आप देख रहे हैं कितना स्मूथ हो गया है ये, फ्लफ़ी हो गया है हाथ से ही, और बहुत जल्दी बनता है ये घेवर। और ये है एक कप मैदा। अब थोड़ी-थोड़ी हम इसमें मैदा डालते जाएंगे और एक घोल तैयार करेंगे इसका। इसकी उंगलियों से इसकी जो गांठें वगैरह होती हैं ना मैदा में, वो हम ख़त्म करते जाएंगे और थोड़ा-थोड़ा हम पानी डालते जाएंगे। ये मैंने नॉर्मल पानी लिया है यहाँ पर। ये देखिए, हाथ से हम रब करते हुए इसकी सारी गांठें हमें ख़त्म करनी है, जो बहुत ईज़िली हो जाती है फ्रेंड। ये देखिए, जब तक गांठें ख़त्म ना हो एक बार की, तब तक इसे रब करते रहें, बहुत ही जल्दी हो जाती है इस तरीके से। अगर आप इकट्ठी डाल के करेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है गांठें ख़त्म करने में। ये देखिए, एक हमारा एक स्मूथ सा बैटर तैयार है घेवर के लिए। और इसमें हम ढाई ग्लास सॉरी ढाई कप के करीब पानी डालेंगे और इसे थोड़ा सा और पतला कर लेंगे। और इसे मैंने एक बाउल में निकाल लिया है। इसमें ढाई कप पानी चला गया है मेरा मैदा में, एक कप में। और यहाँ मैंने ये एक पैन में ये देसी घी लिया है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल, डालडा घी, जिसमें आप बनाना चाहें वो ले सकते हैं। और इसे एकदम हाई फ्लेम पर गरम कर लिया है, अच्छा सा धुएं जिसमें निकलते हैं घी में, वही ऐसा घी है ये। और इसमें हम थोड़ा-थोड़ा एक धार का बैटर डालेंगे, देखिए इस तरीके से।
आप इस घी को ठंडा ना करें फ्रेंड, घी एकदम गर्म होना चाहिए, गैस का फ्लेम एकदम हाई रह, रहना चाहिए हमारा, तभी घेवर बहुत ही अच्छा बनेगा। तो ये देखिए, जब ये एक बार की ये जो झाग वगैरह हैं एकदम बंद हो जाएं तब दूसरा बैटर डालें चमचे से और घेवर हमारा बढ़िया बन करके तैयार हो जाएगा। ये देखिए, जब शांत हो जाता है ये एकदम, वो बॉइलिंग जो होती है, तब इसमें हम बैटर डालेंगे और एक धार से डालते जाएंगे जिससे कि हमारा घेवर एकदम परफेक्ट बनेगा। और घेवर डालने के बाद इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसे ये जो चम्मच वगैरह है इससे थोड़ा सा दबाते हुए इधर उधर से हम अच्छे से फ्राई करेंगे घेवर को, जिससे कि ये कंच कच्चा ना रहे, सॉरी। ये देखिए, और घेवर हमारा बन करके तैयार है। और इसे हम एक प्लेट पे रख देते हैं जिसमें जिससे कि इसका बाकी का ऑयल सारा निकल जाएगा। एक बाउल ले लिया है, बाउल के ऊपर इसे मैंने रख दिया है, सारा इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाएगा। चलिए दूसरा घेवर तैयार करते हैं। एक कप मैदा में हमारे दो घेवर तैयार हो जाते हैं फ्रेंड। और उसी तरीके से जैसे हमने पहले बनाया था उसी तरीके से हम मैदा डालेंगे इसमें घी में। और आप देख रहे हैं घी बहुत ही गर्म है। जब ये शांत हो जाता है एक बार के इसके बबलिंग्स, तब हम इसमें बैटर डालते हैं। ये देखिए इस तरीके से बहुत इजी है फ्रेंड, एक बार ज़रूर बनाकर देखें। और वीडियो अच्छी लगती है तो friend like share and subscribe ज़रूर कर दें। और घर पर ही हमारा बहुत ही टेस्टी घेवर बन करके तैयार हो जाएगा। अगर आप इसी तरीके से बनाएंगे फ्रेंड तो बहुत ही सिंपल तरीका है ये मेरा, आप इस तरीके से ज़रूर बनाकर देखें, कोई दिक्कत नहीं आती इसमें। और ये देखिए, ये घर का ही बर्तन है जिसमें मैंने चाय वगैरह बनाती हूँ, ये वही बर्तन लिया है क्योंकि नॉर्मली मोल्ड वगैरह नहीं मिलते हलवाई जैसे, तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने थोड़ा सा और गोल्डन किया है, वो थोड़ा कम फ्राई किया था इस ऑयल में, सॉरी घी में। और इसको भी हम इसी तरीके से, ये देखिए चारों तरफ से इसे हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। चलिए इसका भी घी निकाल लेते हैं और इसे भी रख देते हैं। और यहाँ हमने मलाई इसकी रबड़ी बनाने के लिए एक किलो घी लिया है, सॉरी एक लीटर दूध लिया है और इसकी हम बनाएंगे रबड़ी। और इसमें डाले हैं हमने आधा कप चीनी, आप चाहें तो अपने अनुसार इसमें मीठा डाल सकते हैं। और इसे हमें थोड़ा सा अब बॉईल करना है दूध को अच्छे से।
उबलते उबलते ये घट जाएगा तो हमारी रबड़ी तैयार हो जाएगी। जब तक हमारा दूध उबल रहा है इतने हम चाशनी तैयार कर लेते हैं। एक कप हमने यहाँ चीनी ली है और आधा कप इसमें पानी डाल दिया है और इसे हम एक तार से थोड़ी सी कम चाशनी तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही जल्दी बन जाती है और एक तरफ हमारी रबड़ी तैयार हो रही है और दूसरी तरफ हमने ये चाशनी बनने के लिए रख दी है। और ये देखिए चाशनी को चेक करते हैं फ्रेंड। ये देखिए इसमें हल्का सा तार आ रहा है फ्रेंड, हमें इसी तरीके की चाशनी चाहिए और इसे हम उतार देते हैं गैस से। चलिए रबड़ी को देखते हैं, क्योंकि रबड़ी में थोड़ा टाइम लगता है फ्रेंड। अगर जल्दी बनानी है तो इसमें आप ड्राई जो मिल्क पाउडर आता है वो डाल सकते हैं और उससे बहुत जल्दी बन जाता है। और ये आधा चम्मच हमने इसमें इलायची डाल दी है कूट करके, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, जो खुशबू होती है इलायची की बहुत अच्छी लगती है। और इसमें कुछ धागे मैंने केसर के डाल दिए थे जिससे कि इसका कलर येलो हो चुका है। ये देखिए बीस पच्चीस धागे डाले हैं, ये ऑप्शनल है, अगर आपको डालने हैं घर में तो डाल सकते हैं। ये देखिए हमारी रबड़ी तैयार हो चुकी है। अब इसे हम बंद कर देंगे क्योंकि ठंडी होने के बाद भी थोड़ी सी थिक हो जाती है रबड़ी। और रबड़ी हमारी बन करके तैयार है। इसे हम चलाते रहेंगे फ्रेंड, क्योंकि अभी हमारी ये जो कढ़ाई है गर्म है। ये देखिए आप देख रहे हैं ये गाढ़ी होती जा रही है। अब बस इसी इसी तरीके की हमें रबड़ी चाहिए और हमारा मलाई घेवर तैयार हो जाएगा अब। और ये देखिए इसने सारा ऑयल अपना नीचे निकाल दिया है घेवर ने। और इसके ऊपर डाल रही हूँ मैं अब चाशनी, जो चाशनी बनाई थी। ये दोनों घेवर मैंने एक साथ रख लिए हैं जिससे कि जो ऊपर वाले घेवर से चाशनी टपकेगी तो उस पर आ जाएगी, वेस्ट नहीं होगी हमारी चाशनी। ये लीजिए मैंने दूसरे घेवर पे भी चाशनी चारों तरफ अच्छे से लगा दी है। और अब इसके ऊपर डालेंगे जो हमने रबड़ी बनाई है, क्योंकि फ्रेंड बिना रबड़ी के तो ये घेवर अच्छा नहीं लगता, इतना रूखा रूखा सा लगता है। अगर आप बिना रबड़ी के भी खाना चाहें तो खा सकते हैं, मगर इसके साथ इसका मज़ा जो है, टेस्ट जो है दुगना हो जाता है रबड़ी के साथ, इसीलिए ये मलाई घेवर कहलाता है फ्रेंड। और सावन में फ्रेंड इसका बहुत ही चलन होता है घेवर का। ये देखिए यहाँ मैंने ड्राई फ्रूट लगा दिए हैं इस पर। और यहाँ हमारे दोनों घेवर बन करके तैयार हैं। ये देखिए बहुत ही सस्ते में हमारे घर पर ही हमारे घेवर तैयार हो गए हैं। और रेसिपी अच्छी लगती है तो friend like share and subscribe करें। And bye bye, take care. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।